सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन तबाना ना भूलें क्या आप बिजनेस करते हुए संत रह सकते हैं? संत, बिजनेस has nothing to do with हम कहां रहते हैं? कौन से कपड़े पैनते हैं? और क्या काम करते हैं? it all has to do with किसी ने नहीं करना तो वो ये कपड़े पैन के भी ये कपड़े पैन के भी बिजनेस कर सकते हैं? और किसी का नाम नहीं it's no person, it is sanskar and कोई करना चाहे वो बिजनेस में करेगा, पीस घंटे काम करेगा लेकिन उसका हर करम संत जैसा होगा संत और बिजनेस कोई दो डिफरेंट जीवन नहीं होती, वो सिरफ एक सोचने का तरीका होता है संत मतलब पवित्र आत्मा को हमने वो टाइटल दिया, हम में से हर एक एक प्योर आत्मा है हर एक आत्मा प्योर है, हमने कुछ बिलीफ सिस्टम बना लिया और हमने कहा बिजनेस है, तो थोड़ा बोट तो करना पड़ता है हर एक का यहां वाइट कलर है, हर एक आत्मा प्योर है हर एक आत्मा प्योर है, लेकिन अगर हमने कहा उन्होंने ऐसा किया, तो गुसा तो करना ही पड़ेगा, दाग लगा फिर मैंने कहा, उन्होंने ऐसा किया, तो जोड़ से तो बोलना ही था दाग लगा फिर मैंने क्या business है तो थोड़ा बहुत तो करना ही पड़ेगा तो दाग लगा फिर दाग लगते लगते मेरा वो white color क्या हो गया और जब मेरा white color छीप गया तो हम ने का हम तो ग्रस्ती हैं हम तो business में तो हमारे लिए ये दाग ही ठीक है it's not true हम घर में रहते हुए परिवार को संभालते हुए अच्छे से अपना business करते हुए यहां white color रख सकते हैं क्योंकि जो यहां white color रखेगा उसने अपना जीवन सफल किया and सही माइने में वो ही व्यक्ती successful है वो ही व्यक्ती successful है successful वो नहीं है जिसने बहुत कुछ अच्छीव कर लिया successful वो है जिसने सही तरीके से अच्छीव किया उसको successful हम नहीं बोल सकते हैं जिसके figures इतने high हैं without checking के वो high figures आने का तरीका क्या था हमने कितना कमाया वो important नहीं है हमने कैसे कमाया वो important है हमने कितना कमाया वो सिरफ हमें साधन देता है एक शंड में आत्मा शरीर छोड़ेगी हमने जो कमाया बच्चों के पास जाएगा हम जो कमाएंगे वो बच्चों के पास जाएगा हम जैसे कमाएंगे वो आत्मा पे रेकॉर्ड होकर हमारे साथ जाएगा